नागलोक में सब लोग मेरे गर्भवती होने की खबर सुनकर कितने खुश हैं, लेकिन मैं अभागिन नागिन अपने जीवन की इतनी बड़ी खुशी पाकर भी खुश नहीं हूं। ना चाहते हुए भी सबके सामने मेरा सच आ ही जाएगा। अब मैं उस बात को कैसे छुपाऊंगी जिसने मेरा सब कुछ छीन लिया। आखिर क्यों शिवन्या नागिन अपने मां बनने की खबर जानकर भी खुश नहीं थी? आखिर वो किस सच की बात कर रही थी और उसके साथ ऐसा क्या हुआ था? उसने आखिर ऐसा क्या खोया था जिसके लिए वो इतनी दुखी थी? आइए देखते हैं। शिवन्या नागलोक की सबसे सुंदर नागिन थी। सारा नागलोक उसकी सुंदरता का बखान करता था। ऐसे ही कुछ समय बीता। एक रोज शिवन्या अपनी सहेलियों के साथ जंगल की सैर करने चली गई, जहां उसकी नजर नागलोक के सबसे सुंदर लड़के नागार्जुन पर पड़ती है। उसे देख शिवन्या उस पर पूरी तरह मोहित हो जाती है। ऐसे ही एक दिन वो उसे जंगल में देखने आती है, लेकिन वो उसे कहीं दिखाई नहीं देता। वो उदास होकर पीछे मुड़ती है कि तभी नागार्जुन उसके सामने आ जाता है। वो घबरा कर कहती है, आप मुझे इस तरह पीछे से आकर क्यों डरा रहे हैं? हटिए हमारे रास्ते से।
हमें आपको डराने का कोई इरादा नहीं था, बल्कि मुझे देखने की आपकी बेचैनी को करीब से महसूस करने की मैं कोशिश कर रहा था। वैसे आप खुद इतनी खूबसूरत हैं कि जो आपको एक बार देख ले उसकी नजर आपसे हटे ही ना। फिर आप क्यों मुझे देखने आती हैं?
ये आप क्या कह रहे हैं? ऐसा कुछ नहीं है, मैं तो सिर्फ इस जंगल में घूमने के लिए आई हूँ।
वैसे आप बेहद खूबसूरत हैं और अगर आपको कोई परेशानी ना हो तो मैं आपको अपने दिल की रानी बनाकर रखना चाहूंगा।
ये सुनकर शिवन्या शर्मा जाती है। अब वो दोनों हर रोज जंगल में मिलने लगे। वो दोनों एक दूसरे के साथ प्यार भरी बातें करते, फिर साथ में नृत्य करते। शिवन्या को नृत्य करना बेहद पसंद था। अब दोनों एक दूसरे के साथ खास समय बिताते। फिर एक रोज शिवन्या अपने माता-पिता के सामने नागार्जुन से शादी करने की इच्छा प्रकट करती है। अपनी बेटी की खुशी के लिए वो मान जाते हैं और बड़े ही धूमधाम से अपनी बेटी शिवन्या की शादी कर देते हैं। शादी के कुछ समय बाद शिवन्या गर्भवती हो जाती है। ये बात वो जब नागार्जुन को बताती है तो वो भी बहुत खुश होता है। फिर दोनों खुशी के मारे जंगल में साथ में नृत्य करने लगते हैं। नृत्य करते हुए वो कब एक साधु के सामने पहुंच जाते हैं उन्हें पता ही नहीं चलता। वो साधु ध्यान मगन था, लेकिन उनके कारणवश उसकी तपस्या भंग हो जाती है। वो गुस्से में कहता है,
तुम दोनों ने मेरी तपस्या भंग की है, अब तुम्हें इसकी सजा मिलकर रहेगी।
नहीं गुरुदेव, हमें माफ कर दीजिए, सारी गलती मेरी है। मैं ही मां बनने की खुशी में सब कुछ भूल गई थी। अब आपको जो भी सजा देनी है मुझे दीजिए, लेकिन नागार्जुन को माफ कर दीजिए।
अगर भूल तूने की है तो सजा भी तुझे ही मिलेगी।
बड़ा प्यार है ना तुझे अपने इस नाग से। मेरा श्राप है कि अभी इसके प्राण निकल जाएँगे। और बड़ी खुश है ना तू अपनी माँ बनने से? तो ठीक है, मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तू अपने गर्भ से एक नाग के बच्चे को नहीं, बल्कि अपने दुश्मन नेवले के बच्चे को जन्म देगी। यही तेरा दंड है।
ये कहकर साधु वहाँ से चला जाता है। उसके जाते ही नागार्जुन के प्राण निकल जाते हैं। अपनी आँखों के सामने अपने पति के प्राण जाते देख शिवन्या बेहोश हो जाती है और जब उसकी आँख खुलती है तो वो अपने नागलोक में होती है। तभी उसका दोस्त भुवन वहाँ आता है।
शिवन्या, होश आ गया तुम्हें।
मैं यहाँ कैसे पहुँची?
तुम्हारी गर्भवती होने की खबर सुनकर मैं तुम्हें बधाई देने ही आ रहा था, लेकिन जब मैं जंगल की तरफ़ पहुँचा तो मैंने तुम्हें बेहोश पाया और तुम्हें यहाँ ले आया। और नागार्जुन कहाँ है?
वो नागलोक के किसी काम से दूसरे गाँव गए हैं और अब मैं ठीक हूँ। अब तुम इतने सवाल मत करो। शिवन्या घबराते हुए वहाँ से चली जाती है। उसकी ऐसी हालत देख भुवन को उस पर कुछ शक होता है, लेकिन वो उससे और सवाल नहीं पूछता और वहाँ से चला जाता है। ऐसे ही कुछ समय बीतता है। समय बढ़ने के साथ साथ शिवन्या के दिल की धड़कनें भी बढ़ती जा रही थी। फिर एक समय के बाद वो एक बच्चे को जन्म देती है, जो कि नेवले की तरह होता है। लेकिन कहते हैं ना, हर माँ के लिए अपना बच्चा अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारा होता है, फिर चाहे वो कितना भी बड़ा दुश्मन ही क्यों ना हो। शिवन्या के साथ भी कुछ ऐसा ही था। वो अपने बच्चे को किसी को भी नहीं दिखाती थी और हमेशा अपने पास ही रखती थी। फिर एक रोज जब शिवन्या अपने कमरे में नहीं होती, तब भुवन की नज़र उस बच्चे पर चली जाती है, जिसे देख वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है। तभी शिवन्या वहाँ आती है। तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
ऐसा कैसे हो सकता है शिवन्या? तुम तो एक नागिन हो, फिर तुम एक नेवले के बच्चे को कैसे जन्म दे सकती हो?
फिर शिवन्या उस साधु के श्राप की सारी बात बताती है। उसकी बात पीछे खड़ी दासियाँ भी सुन लेती हैं और कुछ ही देर में सारे नागलोक में ये बात फैल जाती है। फिर नागलोक के नागराज शिवन्या से कहते हैं,
दुश्मन को दूध पिलाकर तुम ठीक नहीं कर रही।
तुम्हें जो कहना है मुझे कहो, मेरे बच्चे को कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है।
रख ले इस दुश्मन को, तुझे जब तक रखना है, लेकिन जिस दिन इसने नागलोक में किसी भी नाग को नुकसान पहुँचाया, उस दिन तेरे लिए ठीक नहीं होगा।
ये कहकर नागराज वहाँ से चला जाता है, लेकिन अब शिवन्या घबरा जाती है और वो एक पल के लिए भी अपने बच्चे को खुद से दूर नहीं करती। ऐसे ही समय बीतता है और अब वो बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है। एक रोज जब शिवन्या की आँख लग जाती है तो वो बच्चा जिसका नाम नवलेश होता है, उठकर बाहर घूमने निकल जाता है, जहाँ बाहर नाग के बच्चे खेल रहे होते हैं और वो नवलेश पर वार करने लगते हैं। अपनी जान बचाने के लिए नवलेश भी उन पर वार करता है, जिसमें एक नाग बच्चा मर जाता है।
नागराज को जैसे ये खबर मिलती है, वो शिवन्या के पास पहुँचता है।
मैंने कहा था ना, जिस दिन ये नेवला किसी की जान लेगा, मैं इसे नहीं छोड़ूँगा। आज इसने एक बच्चे की जान ली है, अब मैं इसे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा।
नहीं, इसमें इसकी कोई गलती नहीं। वही इस पर पहले वार कर रहे थे। ये देखो, शिवन्या अपनी jadui kahani से उसे वो सब दिखाती है। नागराज को अपनी गलती का एहसास होता है। अब वो नवलेश में भेदभाव नहीं करता। अब नागलोक में सब लोग अच्छे से उसके साथ रहते और उसे खूब प्यार करते। कहानी के पिछले भाग में आपने देखा कि नाग पुरोहित नागकुमारी तेजस्वी को विवाह करने के लिए कहते हैं और इसी बीच तेजस्वी और अक्षत की मुलाकात बार बार होती है और दोनों ही एक दूसरे को मन ही मन पसंद करने लगते हैं। पेड़ से गिरे नाग पुरोहित को कंधे पर लेकर अक्षत नागलोक के दरवाजे पर पहुँच जाता है। अब आगे।
हे भगवान, इतना बड़ा दरवाज़ा ये कैसे खुलेगा? लगता है कि बाबा को उतारकर पूरी ताकत लगानी पड़ेगी।
इससे पहले कि अक्षत नाग पुरोहित को कंधे से नीचे उतारता, अचानक नागलोक का दरवाज़ा अपने आप ही खुल जाता है। अक्षत जैसे ही अपना पैर उस दरवाजे के पार रखता है, तेजस्वी को कुछ अलग सा एहसास होता है। वो फ़ौरन द्वार की तरफ़ दौड़ती है। तेजस्वी के साथ नागलोक के बाकी नाग नागिन भी मुख्य द्वार के पास आ जाते हैं, लेकिन इस वक्त वो सभी आधे इंसान और आधे नाग के रूप में थे। अक्षत ये नज़ारा देखकर हक्का बक्का रह जाता है और उसके कंधे पर लेटे नाग पुरोहित नीचे गिर जाते हैं। डर के मारे अक्षत का चेहरा पीला पड़ चुका था। तभी उसके सामने तेजस्वी आती है। इस बार तेजस्वी जानबूझकर अपने असली रूप में आई थी।
अरे तुम भी, हे भगवान, ये सब क्या है? देखो मुझे कुछ मत करना, मैं तो बस इन बाबा की जान बचाने आया था, यहाँ तो मेरी जान को ही लाले पड़ गए।
आप डरो मत अक्षत जी, यहाँ आपको कोई कुछ नहीं करेगा। आप मेरे साथ आइए, मैं आपको सब कुछ समझाती हूँ।
अरे भाड़ में गया समझना समझाना, मेरी तो बुद्धि ही घनचक्कर हो गई। बेटा अक्षत, अगर जान प्यारी है तो भाग यहाँ से।
इतना कहते ही अक्षत ने बाहर की तरफ़ दौड़ लगा दी, लेकिन अचानक किले का भारी भरकम दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। ये दरवाज़ा नाग पुरोहित ने अपने जादू से बंद किया था।
तू तो गया बेटा अक्षत, तेरा दी एंड आ गया। मम्मी पापा मुझे माफ़ कर देना, मैंने जितनी गलतियाँ की हों उन सब के लिए माफ़ कर देना। Sonia, Priya, I am sorry, वो मैंने ही तुम्हारे बालों में च्युइंगम चिपकाई थी। हरीश भाई मुझे माफ़ कर देना, तेरी टी शर्ट मैंने ही चुराई थी। ओके ओके, अब मैं मरने के लिए तैयार हूँ। ओके।
अक्षत को इतना घबराया हुआ देखकर वहाँ मौजूद सभी लोग हंसने लगे।
आपको कोई नहीं मारेगा यहाँ, इतना डरने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं नहीं, मुझे सब पता है। मैंने बहुत सारी फ़िल्में देखी हैं। मुझे आप सबका राज पता चल गया ना तो इसलिए अब आप सब मुझे डस डस कर मार दोगे। बेटा जी, इरादा तो यही था, लेकिन तुमने मेरी जान बचाई है, इसलिए अब तुम हमारे मेहमान हो। कुछ दिन यहाँ रहो, ताकि हम तुम्हारी खातिरदारी कर सकें, और फिर चले जाना बस किसी को। हाँ हाँ मैं समझ गया बाबा, मैं नींद में भी आप सबके बारे में किसी को कुछ नहीं बताऊँगा।
अक्षत की बात सुनकर फिर से सभी लोग हंसने लगे। इस बार अक्षत भी घबराई सी हँसी हंसने लगा। तेजस्वी भी अक्षत को देखकर मुस्कुराते हुए वहाँ से चली गई। फिर सुबह अक्षत किले में घूम रहा था, तभी वो नाग पुरोहित से टकरा गया।
कहाँ घूम रहे हो अक्षत बेटा? जी, वो मैं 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 मंदिर ढूंढ रहा था। वो क्या है ना सुबह सुबह मुझे पूजा करने की आदत है। ये तो अच्छी बात है, पर तुम तो अभी तक घबराए हुए हो। कौन घबराया? अब, घबराया घबराया मतलब कौन घबराया हुआ है?
अक्षत चाहकर भी छुपा नहीं पा रहा था कि उसकी जान उसके हलक में अटकी हुई है। नाग पुरोहित उसे अपने साथ मंदिर ले गए और फिर उसे रानी शिवालिका से लेकर तेजस्वी के बारे में सब कुछ बता दिया। संघर्ष और त्याग की ये कहानी सुनकर अब अक्षत शांत हो गया। अब उसे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था।
तो बेटा, ये थी हमारे नागलोक की कहानी, और अब हमें इंतज़ार है उसका, जो आकर हमारी नाग कुमारी तेजस्वी से विवाह करे और हमारा राजा बनकर हमारी रक्षा करे। वो तो ठीक है, पर पुरोहित जी, तेजस्वी के लिए इतना वीर और शक्तिशाली योद्धा आप ढूंढोगे कहाँ से? कहाँ मिलेगा वो? ढूंढेंगे नहीं, हमें वो मिल गया है। मिल गया मतलब? मैं जानता हूँ कि नाग कुमारी तेजस्वी तुमसे प्रेम करती है और तुम भी उनसे प्रेम करते हो। आ, क्यों सच है ना? अ, अ, अरे नहीं नहीं पुरोहित जी आपको कुछ गलतफहमी हुई है। मैं मैं तो बस <laughs> बेटा देखो मेरे सामने झूठ बोलने की कोशिश मत करो। मैं यहाँ का पुरोहित हूँ मुझसे कुछ नहीं छिपता। जैसे इस वक्त इस मंदिर में सिर्फ़ हम दोनों ही नहीं हैं, बल्कि उस खंभे के पीछे नाग कुमारी छुपकर हमारी बातें सुन रही हैं और शर्मा रही हैं। क्यों बेटी?
खंबे के पीछे से तेजस्वी बाहर निकली। शर्म के मारे उसके गाल लाल हो चुके थे। उसने नाग पुरोहित को प्रणाम किया और अक्षत को देखकर मुस्कुराती हुई वहाँ से भाग गई। तेजस्वी तो वहाँ से चली गई, लेकिन अक्षत वहीं था। शर्म तो उसे भी आ रही थी, लेकिन फिर अचानक उसे कुछ याद आया।
एक मिनट तो क्या आप मेरी शादी तेजस्वी से सिर्फ़ इसलिए करवा देंगे क्योंकि हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं? नहीं बेटा, तेजस्वी का विवाह सिर्फ़ प्रेम तक सीमित नहीं है, बल्कि उसका विवाह और उसका होने वाला पति ही इस नागलोक की सुरक्षा का आधार है। सुरक्षा? पुरोहित जी, आप सभी को पहली बार पूरे रूप में देखकर तो मेरी हालत खराब हो गई थी तो मैं आप लोगों की सुरक्षा कैसे कर पाऊँगा? तुम करोगे, ये बात तुम भी जानते हो कि तुम कितने शक्तिशाली हो। और रही बात तुम्हारे चुने जाने की तो कल रात जब तुम सो रहे थे तो मैं तुम्हारे पास हमारी नागमणि लेकर आया था। उस मणि ने ही मुझे संकेत दिया कि तुम तेजस्वी के लिए और तेजस्वी तुम्हारे लिए ही बनी है। नागमणि कहाँ है वो? है, वो यही है, बिल्कुल सुरक्षित। अब आप मुझे वो नागमणि दिखा सकते हैं? वो क्या है ना, मैंने सिर्फ़ फ़िल्मों में ही उसे देखा है। बेटा, वक्त आने पर तुम उसे देख सकोगे। अच्छा अब मैं चलता हूँ। आप कहाँ जा रहे हैं पुरोहित जी? तुम्हारे और नाग कुमारी के विवाह की तैयारियाँ करने। और कहाँ?
कई सालों के बाद नागलोक में कोई जश्न होने जा रहा था। हर कोई नागकुमारी तेजस्वी और अक्षत के विवाह का बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था। मिठाइयाँ बनने लगी थीं, हर तरफ़ सजावट होने लगी थी और उधर तेजस्वी अक्षत को अपने साथ पूरा नागलोक दिखाती रहती थी। एक दिन महल के मुख्य आसन के पास, महाराज, ये आपका सिंहासन होगा और मैं यहाँ आपके बिल्कुल पास में बैठूँगी।
जो आज्ञा नाग कन्या यदि नाग कन्या की अनुमति हो तो क्या हम अभी पास बैठ सकते हैं? बस कुछ देर।
हटिए, अभी नहीं, आपको थोड़ी सी प्रतीक्षा करनी होगी। तेजस्वी और अक्षत बहुत खुश थे। कुछ दिन बाद शादी का मुहूर्त आ गया और पूरी धूमधाम से उन दोनों का विवाह हो गया। पूरे नागलोक ने अक्षत और तेजस्वी को विवाह की बधाई दी। तेजस्वी को अपने सपनों का राजकुमार मिल गया था। तो अक्षत को भी वो मिल गया था जो उसकी चाहत थी। फिर अगले दिन आम सभा में।
महाराज अक्षत, महारानी तेजस्वी की जय हो। महाराज और महारानी, नागलोक चाहता है कि, क्या चाहता है नागलोक पुरोहित जी? यही कि विवाह के पश्चात आप दोनों कुछ वक्त अकेले में साथ में बिताएँ, ताकि आप जल्द ही हमें हमारे अगले नाग कुमार या नाग कुमारी का शुभ समाचार दें। म, म, मगर मगर वगर कुछ नहीं महाराज। जनता की चाहत को पूरा करना महाराज का कर्तव्य होता है।
तेजस्वी और अक्षत एक दूसरे की तरफ़ देखकर मुस्कुरा दिए। वो कह भी क्या सकते थे? और सच बात तो ये भी थी कि वो दोनों भी कुछ वक्त अपने लिए चाहते थे। लेकिन तभी तेजस्वी ने पुरोहित से कहा, पुरोहित जी, वैसे तो मैं जानती हूँ कि आप जैसा ज्ञानी यहाँ कोई नहीं, किंतु नागलोक से जुड़ी कोई भी बड़ी बात आप हम तक अवश्य पहुंचाएँगे। इसकी मुझे आपसे अपेक्षा है।
जी नागरानी, अवश्य।
तेजस्वी और अक्षत अब नागलोक से कुछ ही दूरी पर बनाए गए एक खास महल में रहने के लिए चले गए। लेकिन अभी तो कहानी बाकी थी। ये बहुत अजीब था कि हर सुबह अक्षत तेजस्वी को सोता छोड़कर जंगल की तरफ़ चला जाता था और तेजस्वी को इस बात की भनक तक नहीं थी। एक दिन नाग पुरोहित को तेजस्वी से कुछ काम पड़ा तो वो नए महल की तरफ़ आए, लेकिन तभी उन्हें अक्षत महल से बाहर भागता दिखाई दिया। पुरोहित ने अक्षत का पीछा किया। काफ़ी देर तक जंगल में अक्षत का पीछा करते हुए पुरोहित एक जगह रुक गए और फिर उन्होंने जो देखा, उसे देखकर उनकी आँखें फटी की फटी रह गईं।
हे भगवान, ये क्या अनर्थ हो गया हमसे? ये नहीं हो सकता। ये तो धोखा हुआ है हमारे साथ। नागमणि नागमणि कभी झूठ नहीं बोल सकती।
तो क्या अक्षत एक आम इंसान नहीं था? वो एक नेवले में कैसे बदल गया? आखिर कौन था वो? क्या नागमणि ने वाकई पुरोहित को सब झूठ बताया था? क्या थी अक्षत की मंशा? जानने के लिए ज़रूर देखिए कहानी का अगला भाग।